शिव सेना को ले करके और उद्धव ठाकरे को ले करके अब तक का सबसे बड़ा पोल हम करने जा रहे हैं 26,000 से जादा लोगों के वोट 26,000 लोगों का फैसला और हम बताने जा रहे हैं आपको कि शिव सेना को क्या आखिर में उद्धव ठाकरे बचा पाएंगे यह सबसे बड़ा सवाल क्या शिव सेना को उद्धव ठाकरे बचा पाएंगे इस सवाल के साथ हम 26,000 से जादा लोगों तक संपर्क किया आउनलाइन पोल के जरिये और उन लोगों ने वोट किया इस पर और उन्होंने बताया कि हाँ उद्धव ठाकरे शिव सेना को बचा पाएंगे और यह सबसे बड़ा पोल है अब तक का शिव सेना को लेकर के कि जिस तरीके से शिव सेना को लेकर के संक्ट मडरा रहा है लगातार एकनाथ शिंदे दावा कर रहे हैं कोर्ट में मामला चल रहा है आज कोर्ट में सुनवाई हुई है कमाम तरह की दलीलें दी जा रही है कोई बोलता है कि इसमें जो है कानूनी दाव पेच में हो सकता है क उद्धव ठाकरे पीछे रह जाएं लेकिन इन सब के बावजूत अभी भी भारी संख्या में लोगों का कहना है कि हाँ उद्धव ठाकरे शिव सेना को बचा पाएंगे क्यों कहते हैं ये लोग क्या दाओ पेच हैं ये आगे कूर्ट बताएगा लेकिन ये सबसे बड़ा पोल बताता है कि अभी भी उद्धव ठाकरे को उतना कमजोर नहीं माना जाना चाहिए कानूनी तोर पर राजनेतिक तोर पर व्योहारिक तोर पर जितना अंदाजा लोग ल स्यास कर रहा है बावजूद इसके उद्धव ठाकरे मजबूती से लड़ाई लड़वाएंगे अलाकि इसके पहले भी शिवसेना कई बार बगावत का सामना कर चुकी है लेकिन इतना ज्यादा बैक फुट पर शिवसेना नहीं थी जो हमने पोल किया इस पूरे पोल को मानना है कि नहीं उद्धव ठाकरे शिवसेना को नहीं बचा पाएंगे यह अपने आप में सबसे बड़ा सबसे चौकाने वाला पोल है यह पोल इसलिए चौकाने वाला है चुकि माना यह जा रहा था कि उद्धव ठाकरे कानूनी तोर पर कमजोर पड़ जाएंगे चुकि भारी संख्या में विधायक हो, सांसद हो, कॉर्पोरेटर हो, पारशद हो, यहां तक कि कुछ-कुछ तो कारे करता, कई जगहों से जिला इस्तर के कारे करता भी एकनाथ शिंदे के करीब जा रहे हैं। वर्ग उनके साथ है, बाजूद इसके, आठ अगस्त को निर्वाचन आयोक के सामने, वो तमाम दस्तावेज, वो तमाम दलीलें, वो तमाम बातें, वो कानूनी दाओं पेच भी जाएंगे, और जिसमें इस बात का अंदेशा लगाए जाएगा, कि हाँ, यह उद्धव ठाकर के पास शिव सेना की प्रमुख की कुर्सी बची रहेगी या नहीं, यह अबनी आप में बड़ा सवाल है, इन तमाम प्रश्णों को टटोला जाएगा, इन तमाम तथ्थों को देखा जाएगा, बाजूद इसके हमने सबसे बड़े पूल में बताने की कोशिश की है, कि आगे क्या वो अपना जनाधार स्थापित कर पाएंगे, और क्या एकनाथ शिंदे, जो बगावत करके कहें शिव सेना से, वो शिव सेना को जो कब जाने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें सफलता हसिल कर लेंगे, इन तमाम घटना क्रमों पर कल या तो सुप्रीम कोर्ट की सु जनाव आयोग तैक कर देगा, चुकि दोनों ही फैक्ट पर बात कर रहे हैं, दोनों कानून के रोशनी में बात करेंगे, दोनों वास्तवी कि स्थिति की बात करेंगे, कानून किसके साथ है, बेवस्था किसके साथ है, पार्टी का समविधान क्या है, यह जो तमाम आर्टि को खंगाल जाएगा इस पूरे घटना करम इस पूरे पोल को ले करके आपका क्या कहना है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं नमस्कार अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें